Hello friends, welcome to our YouTube channel Asan Raah 4 You.
ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे माघ मास 2021 की षटतिला एकादशी व्रत की तिथि, पूजा व पारण का शुभ मुहूर्त, पूजा विधि व व्रत के जरूरी नियम। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर दें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा लाइक और साथ ही फैमिली फ्रेंड्स में शेयर करें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। शास्त्रों में एकादशी व्रत का विशेष महत्व है। हर माह में दो एकादशी तिथियां पड़ती हैं और आज हम जिस एकादशी तिथि के बारे में बात करने जा रहे हैं वो साल 2021 में माघ मास कृष्ण पक्ष की षटतिला एकादशी व्रत है। मान्यता है कि षटतिला एकादशी पर भगवान विष्णु का तिल से पूजन किया जाता है। इस दिन तिल के प्रयोग का विशेष महत्व है। तो आइए जानते हैं साल 2021 में षटतिला एकादशी का व्रत कब रखा जाएगा, पूजा का शुभ मुहूर्त, इसकी पूजा विधि और पूजा में तिल का प्रयोग कैसे करना है। षटतिला एकादशी मुहूर्त। षटतिला एकादशी व्रत की तिथि होगी 7 फरवरी रविवार को। एकादशी तिथि प्रारंभ होगी 7 फरवरी सुबह छह बजकर छब्बीस मिनट पर। एकादशी तिथि समाप्त होगी 8 फरवरी सुबह चार बजकर सैंतालीस मिनट पर। एकादशी के पारण का समय होगा 8 फरवरी दोपहर एक बजकर इकतालीस मिनट से तीन बजकर इक्यावन मिनट तक। Shattila ekadashi puja vidhi. एकादशी व्रत के नियम दसवीं तिथि से ही आरंभ हो जाते हैं, इसलिए दसवीं तिथि को सात्विक भोजन ही ग्रहण करें और अगले दिन एकादशी तिथि को प्रात स्नान आदि के बाद भगवान विष्णु का ध्यान कर व्रत का संकल्प लेकर पूजा आरंभ करें। सबसे पहले पूजा स्थल पर भगवान विष्णु जी की प्रतिमा स्थापित करें और उन्हें गंगा जल में तिल मिलाकर स्नान कराएं। फिर धूप दीप कर पूजा में भगवान विष्णु जी को तुलसी दल व तिल का भोग लगाना चाहिए। इसके बाद विष्णु मंत्र का जाप व विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ कर आरती कर लें। षटतिला एकादशी पर छह प्रकार से स्नान, उपटन, आहुति, तर्पण, दान और सेवन का बहुत महत्व है। शाम के समय पुनः भगवान विष्णु जी का पूजन कर तुलसी के समक्ष घी का दीपक जलाएं। अगले दिन व्रत का पारण कर ब्राह्मण को भोजन व दान दक्षिणा देकर विदा करें। माघ मास की षटतिला एकादशी पर तिल का दान करने से आपके सभी कष्टों का निवारण होता है। एकादशी का पारण कैसे करें? एकादशी का पारण द्वादशी तिथि को सूर्योदय के बाद ही किया जाता है। यदि द्वादशी तिथि सूर्योदय से पहले समाप्त हो गई हो तो एकादशी व्रत का पारण सूर्योदय के बाद ही होता है। एकादशी व्रत का पारण हरिवासर के दौरान नहीं करना चाहिए। हरिवासर द्वादशी तिथि की पहली एक चौथाई अवधि होती है। व्रत के पारण का सबसे सही समय प्रातःकाल का है। इसके अलावा मध्याह्न के बाद भी पारण किया जा सकता है। पारण के दिन पुनः श्री हरि विष्णु जी का पूजन करने के बाद ब्राह्मण या जरूरतमंद को दान दक्षिणा देकर व्रत खोलें। आइए बात करते हैं षटतिला एकादशी पर किए जाने वाले नियमों के बारे में। षटतिला एकादशी नियम के अनुसार व्रत करने वाले व्यक्ति को संभव हो तो इस दिन जमीन पर ही सोना चाहिए। किसी भी प्रकार के तामसिक भोजन या वस्तु का सेवन न करें। एकादशी की सुबह जल्दी उठकर स्नान के बाद पूजा पाठ के कार्य करने चाहिए। एकादशी व्रत के दिन पानी में गंगा जल या तिल डालकर स्नान करना चाहिए।